Hello my friend, welcome to Cryptonic one. बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। आज हम लेके आए हैं vaiot V A I crypto currency जो ए आई से रिलेटेड है। हमारे जो ग्रुप है, जो हमारा Telegram CHAT है, तो उसके अंदर काफ़ी लोग इस क्रिप्टो करेंसी के बारे में पूछ रहे हैं। कुछ कह रहे हैं कि बहुत लेट हो गया ऑलरेडी, you know इतने एक्स चला गया और फोर एक्स चला गया ऑलरेडी, और you know आप वीडियो बनाने में काफ़ी लेट हो गए। तो दोस्तों वीडियो बनाने में कभी कोई लेट नहीं होता, because वीडियो बनाने का मकसद आपको अमीर या गरीब बना, बनाना नहीं होता। उसका मकसद ये होता है कि जिस भी टेक्नोलॉजी के टोकन आप परचेज कर रहे हो तो वो टोकन क्या आपके लिए जायज़ है, आप क्या उसमें इन्वेस्टमेंट, वो क्या काम करता है, उसका फंडामेंटल क्या है, क्या वो आपको अच्छा रिटर्न दे जाएगा। तो इन सब बातों का डिस्कशन करेंगे आज के वीडियो में। तो दोस्तों मार्केट कैप इसकी जो है vaiot token की, वाई बोलेंगे, वी ए आई वाई करके इस टोकन का नाम हम बोलेंगे, क्योंकि वॉइट बोलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो जो vaiot token है उसकी जो मार्केट कैप है सेवन मिलियन है। और अग, अगर मैं इसका जो थोड़ी देर पहले मैं अगर इसका वीडियो बना रहा होता तो उसकी उस वक्त जो एक दो घंटे पहले इसकी जो मार्केट कैप थी वो एट मिलियन के आसपास थी। तो सर्कुलेशन सप्लाई 196 है और धीरे धीरे मार्केट में आएंगे इसके टोकन। और जो 400 मिलियन इसकी जो मैक्सिमम और टोटल सप्लाई है। तो दोस्तों अभी ये कितना ऑल टाइम हाई गया है ये देख लेते हैं, और सबसे उससे भी पहले हम ये देखते हैं कि ये कौन कौन सी Exchange के ऊपर है। दोस्तों ये कुकॉइन Exchange के ऊपर है और gate.io दो Exchange के ऊपर ऑलरेडी आया हुआ है। दोनों अच्छी Exchange है, कुकॉइन काफ़ी अच्छी वॉल्यूम भी है उसके ऊपर। पर ये ऑल टाइम हाई अगर देखें इस टोकन का तो ऑल टाइम हाई जो है इसका कितना गया है ये थोड़ा सा देख लेते हैं। तो दोस्तों ऑल टाइम हाई इसका तेईस हज़ार परसेंट ऑलरेडी ये गया है, because ये जो मार्च में दो हज़ार बाईस में ही लॉन्च हुआ है, दस महीने पहले, और वहाँ से अब तक का सफ़र इसका समझ लो कि दो सौ चौंतीस एक्स गया है। तो दोनों तेईस हज़ार चार सौ उन्नीस परसेंट गया है, बहुत अच्छा परसेंट है। अगर एक्सिस में काउंट करते हैं तो दो सौ चौंतीस परसेंट ये गया है। तो एक अच्छा इसने मूवमेंट लिया है। और आज की डेट में अगर देखा जाए तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री एट मतलब थ्री सेंट के आसपास है। तो दोस्तों क्या इसमें एंट्री लेनी चाहिए और क्या थोड़ा सा रुकना चाहिए इसकी एंट्री के लिए, ये सब चीज़ें देखते हैं। उससे पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इनका जो ब्लॉकचेन के ऊपर कि ये ब्लॉकचेन पे कितने होल्डर हैं और क्या है।
तो इससे क्या होगा कि हमें ये आइडिया हो जाएगा कि इसमें होल्डर कम है, पोटेंशियल ज़्यादा है और कि नहीं है। तो दोस्तों चौदह सौ निन्यानवे इसके होल्डर हैं टोटल ओवरऑल, मतलब पंद्रह सौ समझ सकते हो, because of KuCoin and gate dot I O जो Exchange है इसके ऊपर ऑलरेडी you know हो सकता है थोड़े से एक्स्ट्रा, बिकॉज ये ऑन चेन का डाटा है, ऑफ चेन में कितने लोग खरीद के रखते हैं फॉर, और वो उनका डाटा थोड़ा सा अलग भी हो सकता है, बिकॉज ये जो ब्लॉकचेन है केवल ऑन चेन डाटा ही दिखाती है, ठीक है, ऑफ चेन इससे भी ज़्यादा हो सकता है। और इसके अलावा इसके जो अगर टॉप होल्डर देखें तो 50% है, ये कंपनी का अकाउंट होगा ज़रूर, ये 50% उनके वॉलेट में है। दोस्तों 50% ही नहीं, हम ये मानते हैं कि शुरू के तीन चार जो हैवी सप्लाई जिसके अंदर है, मतलब एक जो है टोकन कुकॉइन के ऊपर जो है पाँच परसेंट है, और ये कुकॉइन नाइन करके है, पब्लिक टैग जो है ये भी पब्लिक टैग है और ये भी पब्लिक टैग है। तो इस पे जो आठ परसेंट, पाँच परसेंट और तीन परसेंट दिखा रहे हैं, लेकिन उससे भी ऊपर जाते हैं नौ परसेंट और फिफ्टी परसेंट जो है अभी भी कंपनी के पास है। तो दोस्तों gate.io के ऊपर जो दिखा रहे हैं ये आठ हज़ार तीन सौ तिरानवे टोकन है, दो परसेंट ही है। तो शुरू के कुछ टोकन्स, बिकॉज जो लिस्टिंग वगैरह हुई है, जो हम हैवी जो टोकन है, तो ये हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक कुछ हैवी सप्लाई ऑलरेडी है, लेकिन सबसे टॉप पे फिफ्टी परसेंट है जो अभी भी एक रिस्क फैक्टर है, बट you know बड़ी Exchange पे है तो इनका विजन कुछ बड़ा ही होना चाहिए। और ऑन चेन का तो डाटा हम देख रहे हैं कि भाई होल्डर जो है फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास है, जो मैक्सिमम सप्लाई है चार सौ मिलियन है, जो ठीक ठाक है अपने अपने आप में। और इसके अलावा दोस्तों ये देख लेते हैं कि ये वॉइट बेसिकली करता क्या काम है और इसका you know फ्यूचर में क्या प्राइस जा सकता है। जैसे कि लास्ट टाइम मैंने पांच टोकन बनाए थे एआई से रिलेटेड, मतलब artificialintelligence से रिलेटेड। तो फिर से ये ही सामने आया कि artificialintelligence का एक टूल सामने आया है, जो टूल मार्केट में जो कमाई कर सकता है, जो काफ़ी चीज़ों को जोड़कर वो पैसे बना सकता है, दो बंदों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट कर सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है। तो इस टाइप का टूल लेके आए हैं, जैसे कि ये टूल इन्होंने फोटो में दिखाया है, आप देख भी सकते हो आ, इनका जो टूल है वो किस तरह से काम कर रहा है। तो स्कैनिंग भी कर सकता है और काफ़ी सारे you know चीज़ें कर सकता है। वो सारी चीज़ों का डिस्कशन करेंगे।
माल्टा एक कंट्री है और वहाँ से रेगुलेटेड है ये क्रिप्टो करेंसी। वहाँ की जो फाइनेंशियल एडवाइजर, फाइनेंशियल जो गवर्नमेंट की जो फाइनेंशियल इकोसिस्टम है, फाइनेंशियल डिपार्टमेंट है, उससे भी ये अप्रूव्ड है। और अगर अकॉर्डिंग टू माल्टा गवर्नमेंट देखा जाए तो ये पूरी तरह से सिक्योर है माल्टा कंट्री के हिसाब से, और वहाँ के लोगों को इसके ऊपर ट्रस्ट इजीली बिल्डअप हो जाएगा बिकॉज ये रेगुलेट है माल्टा की गवर्नमेंट से, समझ लो, ठीक है। अब ये जो इनके जो न्यूज़ इन्होंने कहाँ कहाँ पे ये चीज़ें दी थी और कहाँ कहाँ पे इनके बारे में आप पढ़ सकते हो, ये सारे न्यूज़ बेस्ड चैनल हैं। Investing dot com, CoinDesk, Nasdaq, ये सारे न्यूज़ बेस्ड चैनल है। इसके ऊपर सबने सारी एड वगैरह इन्होंने दी थी। तो एक वीडियो है, अगर कुछ मिस हो जाए तो ये वीडियो देख के भी आप समझ सकते हो। फिलहाल मैं वीडियो चलाऊंगा नहीं बिकॉज यूट्यूब के एग्रीमेंट के खिलाफ है ये चीज़ें। तो दोस्तों ये जो टूल बेसिकली क्या काम करता है, ए ए आई लीगल असिस्टेंट, इसमें से कुछ चीज़ें इन्होंने जो बताई है अभी स्टार्ट नहीं हुई है और फ्यूचर में इनके रोड मैप में लिखा हुआ है। तो ये क्या शुरू करेंगे कि लीगल असिस्टेंस। तो लीगल असिस्टेंट मतलब ये जैसे कि एलेक्सा आप देखते हो गूगल, गूगल में आप कुछ कहते हो तो एक कोई क्वेश्चन करते हो तो उसके बदले में एक आंसर आता है। ये जो टूल बिल्ड किया गया है और ये आने वाले टाइम में लोगों का टाइम बचाएगा इजीली। एक ये ऐसा टूल बनाया है जो you know pre planned है किसी भी कॉन्सेप्ट को लेके। एक ऐसा टूल जैसे इंश्योरेंस को भी ले ले सकते हैं, जैसे किसी की कार को बेचना है, सेल बाय करने के लिए भी टूल का यूज़ किया जा सकता है। अगर देखें तो you know एक अच्छी कंपनी के रूप में ये अगर उभरते हैं आने वाले टाइम में तो ये टूल बहुत you know आगे जा सकता है। ऐसा कोई you know ज़रूरी नहीं है कि ये टूल दूसरे जो a lot of tools in the market already, तो उनकी तरह ही ये ज़रूरी नहीं है कि ये ख़त्म हो जाएगा। ये भी हो सकता है कि बहुत आगे जाए क्योंकि इन्होंने काफ़ी पैसा, हम देख रहे हैं जैसा कि इस कंपनी ने काफ़ी पैसा खर्च किया है। ऑफ कोर्स एक गवर्नमेंट में रजिस्टर होना एक बड़ा एक बड़ा जिम्मेदारी होती है और माल्टा गवर्नमेंट से ये पूरी तरह से कवर्ड है। तो हो सकता है कि वहाँ के लोगों ने अगर इसमें इन्वेस्टमेंट किया हो तो उसको कवर कर ले। तो उसके अलावा ये दोस्तों ये आने वाले टाइम में एआई लीगल असिस्टेंट के लिए काम करेगी, मतलब उसके रूप में काम कर सकती है। मतलब आपको जैसे आप लिखते हो गूगल में, अगर कुछ लिखते हो या बोलते हो उसके अकॉर्डिंग गूगल रिजल्ट दिखाता है। तो वैसे ही आ, अगर ये लीगल असिस्टेंट के रूप में सामने आता है तो जैसे कोई केस के बारे में स्टडी कर रहे हो कि इस केस में ये होता है और ये इस टाइप का जो आ, केस है उसके कौन कौन से वकील ओवरऑल सिटी में अवेलेबल है या इंडिया में अवेलेबल हैं, कोई स्पेशलिस्ट वकील हो, कोई कानून के बारे में कोई चीज़ हो, तो एआई लीगल असिस्टेंट ये सारे काम करेगा। तो एक तो ये खूबी हो गई, ठीक है, इसका यूज केस समझ लो कुछ भी हो गया, आने वाले टाइम में ये फीचर हो सकता है इसमें। दूसरा AI crypto protection broker and aggregation, तो क्रिप्टो जो एआई का जो टूल होगा वो क्या काम करेगा, प्रोटेक्शन ब्रोकर एंड एग्रीगेटर। तो ये जो क्रिप्टो प्रोटेक्शन के लिए भी काम करेगा और एज ए ब्रोकर करेगा। ये लगा लो कि you know कुछ भी आप का, काम इस पे आ, करते हो तो कुछ भी ब्रोकेज वगैरह ये ले सकता है आने वाले टाइम में। किस तरह की क्रिप्टो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा ये जब टूल लॉन्च हो जाएगा उसके बाद ही पता चलेगा। एआई मर्चेंट, तो दोस्तों सेल्स असिस्टेंट के लिए काम करेगा। जैसे आ, जैसे एक आदमी, कई बार क्या होता है कि एक बंदा होता है वो अपने प्रोडक्ट को दूसरे बंदे के पास लेके जाता है, तो बहुत सारा टाइम, एनर्जी और you know preparation उसको करना पड़ता है। ये एआई मर्चेंट क्या करेगा, तो ये उस प्रोडक्ट को प्रेजेंट करेगा किसी और के सामने एक अच्छे you know तरीके से, एक अच्छे तरीके से, और जिस तरह से ये लोग इसको सेटअप करेंगे उस हिसाब से उस प्रोडक्ट को, उस चीज़ को बिल्ड करके, उस चीज़ का you know demo बना के या कुछ भी करके एक ऐसा सेल्स असिस्टेंट तैयार करेंगे जो जो अगर किसी के पास you know वो डाउनलोड करते हैं तो उसके बारे में जानना चाहते हैं तो वो इजीली उस प्रोडक्ट के बारे में जान लेगा, किसी बंदे को जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा invest in a in advance AI blockchain solution today, तो रेगुलेटेड, ऑडिटेड एंड ट्रांसपेरेंट। तो इन्होंने जैसा अपने प्रोडक्ट के बारे में एकदम खुले बता ही दिया है कि यहाँ पे तो ऑफकोर्स ट्रांसपेरेंसी तो है ही है, रेगुलेटेड एंड ऑडिटेड, तो रेगुलेटेड भी है, ऑडिटेड भी है, और इसका जो real all use case for both businesses consumer. तो दोस्तों uh, ये एक middle middle you know brokerage की तरह काम करेगी ये एप्लीकेशन। और जब भी आप दो पर्सन you, use करेंगे, मतलब एक तो प्रेजेंटर है, ठीक है, अगर कोई कार बेच रहा है या कुछ भी कर रहा है तो वो अगर कार बेच रहा है तो वो इस एप्लीकेशन के का जो पूरा इसमें फीड कर देगा और अपने अपनी कार के बारे में दूसरे को, दूसरा अगर देखता है उसको तो उसी हिसाब से वो सारी चीज़ें you know answer देगा और उसी हिसाब से सारी चीज़ें का documentation according to this application हो जाएगी और उसके बदले में इसको कुछ ना कुछ you know brokerage देनी पड़ेगी, इस एप्लीकेशन को पे करना पड़ेगा उन बंदे को और वो पे करेंगे इनके टोकन में, ठीक है। Solution developed with tech giants. तो जो बड़े बड़े जो वो होते हैं, बड़े बड़े बिजनेस होते हैं, उनके लिए एज ए सॉल्यूशन भी काम करता है ये बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए। जैसे मैंने बताया कि टाइम और you know preparation करनी पड़ती है बहुत सारी, तो उसको बचाने के लिए ये एप्लीकेशन बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती है, ठीक है। vaiot AI असिस्टेंट असिस्टेंट अब अगर आप घर पे बैठे हो या कोई आप जानना चाहते हो किसी चीज़ के बारे में, तो एलेक्सा जैसे काम करती है, ऑफकोर्स ये भी वैसे ही काम करेगी। टोकन यूटिलिटी क्या है? तो ब्रोकर है ये एप्लीकेशन एक तरीके से दो बंदों के बीच में, बिजनेस और कंज्यूमर के बीच में। और इसके अलावा स्टेकिंग करेंगे तो काम आएगी, और इसमें जो भी वैलिडेटर्स वगैरह ऐड होंगे तो वो भी इस टोकन को अपना जरिया बना सकते हैं। Strong team and partner, team के बारे में ऑलरेडी इन्होंने बताया कि वो बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग टीम है। और ऑफ कोर्स जो है software, we are incredible team, individual holding professional background of in blockchain AI software development, cryptography project, a marketing, sales and more. Feel free to meet each us on LinkedIn. तो लिंक्ड इन पे सारी जो लोगों का है प्रोफाइल है, चेक कर सकते हो। और इसके अलावा वॉइट सॉल्यूशन, सॉल्यूशन ऑलरेडी इसने बताए हैं और मैंने आपको भी you know समझाने की कोशिश की है कि ये असिस्टेंट, लीगल असिस्टेंट और ये ये चीज़ें ही लिखी हुई है इसके अंदर। तो दोस्तों अब एक चीज़ और बता दूं, ये जो वर्चुअल असिस्टेंट है, ठीक है, दूसरा ये जो कंपनी है, ये कंपनी किसने बनाई है? IBM वाटसन ने। एक कंपनी है जिसका नाम है IBM वाटसन, तो वो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जो इकोसिस्टम और एप्लीकेशन या टूल को बनाने वाले IBM वाटसन है, आ, ये जो AI की एप्लीकेशन जिन्होंने बिल्डअप की है, और ये IBM का नाम एक वर्ल्ड नोन नेम है जो अपने आप में बहुत अच्छा है। तो आ, <clears throat> ये टोकन आ, तो नहीं हो सकता इन्होंने बनाया हो, बट ये एप्लीकेशन जरूर है इन्होंने बनाई है, ठीक है। अब ये मुझे इसमें ये नहीं लगा कि मतलब कि टोकन को किस तरह से you know use case के रूप में ऐसा कोई वीडियो अगर पता चल जाता कि भाई दिख जाता कि एक एआई असिस्टेंट है बोल रही है would you like to payment in our token, तो उसके बारे में कुछ मुझे मिला नहीं, बट इट्स फाइन. पर IBM ने बनाया है तो कुछ अच्छा ही बनाया होगा। पावर्ड बाय का मतलब ये नहीं है कि इस कंपनी में इन्वेस्ट करने वाले IBM वाटसन है, ये कंपनी है। पावर्ड बाय मतलब इन्होंने बिल्ड किया है, ये इकोसिस्टम को की जिम्मेदारी लेते हैं कि भाई इनका इकोसिस्टम अच्छा है, तो पावर्ड बाय या मेड बाय कभी-कभी एक ही होता है, तो अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं कि लोग इसमें इन्वेस्ट करें। टोकन एलोकेशन, तो दोस्तों टोकन एलोकेशन जो है वो 12% तो पार्टनर्स की थी, 15% टीम की थी, 32% जो टोकन सेल, इनकी जो टोकन सेल है मैं आपको पहले बता दूं कि इनकी जो टोकन सेल है वो दाओ मेकर प्लेटफॉर्म के ऊपर हुई थी। दाओ मेकर एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है और वहाँ पे अच्छी अच्छी सेल्स आती हैं और वहाँ पे ज़्यादातर सेल्स में कोई किसी को पार्टिसिपेशन अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छा you know उसका जो एक्सेस बढ़ने के चांसेस होते हैं, ठीक है। वहाँ पे इसकी टोकन सेल हुई थी। एज I said बहुत सारे एक्सेस बढ़ते हैं तो इसके अंदर भी काफ़ी लोगों ने अच्छा पैसा कमा लिया जिसने भी डाओ मेकर की जो सेल में पार्टिसिपेट लिया था, ठीक है। तो 32% टोकन सेल और 6% एडवाइजर, 10% इकोसिस्टम और स्टेकिंग जो रिवार्ड्स है वो 25% इन्होंने रखे हैं, जो ठीक है, इतनी आ, बुरी नहीं है। 15% इन्होंने टीम के लिए रखे हैं, बट यूज़ ऑफ फंड में अगर देखा जाए तो 24% जो होगा ऑपरेशन एक्सपेंसेस में होगा और 28% मार्केटिंग एंड सेल्स में होगा। जो मार्केटिंग एंड सेल्स, तो मार्केटिंग और सेल्स में आ, हो सकता है कि इन्होंने कुकॉइन वगैरह में जो अपनी लिस्टिंग की है वो इस वाले फंड से की हो, वो इस वाले फंड से की हो। तो 40% सॉल्यूशन जो होगा वो सॉल्यूशन डेवलपमेंट से होगा 40%। तो 8% इन्होंने रिजर्व रखे हुए हैं फ्यूचर के लिए, ठीक है। और बाकी इसमें बताया नहीं किस चीज़ के लिए रखे हुए हैं, बट फ्यूचर के लिए रखे हुए हैं। इसके अलावा और इसकी जो नेम जो है वाइट है और 400 मिलियन इसके टोटल टोकन इन्होंने मेंशन किए हुए हैं अपनी वेबसाइट पे। अब इसके पार्टनर्स वगैरह देख लग, देख सकते हैं इनके पेज के ऊपर। We are supported by partner and network IBM, Chainlink, coin firms और दाओ मेकर, ओराई चेन, यूनिकली, MIC and यूनोरे, अम्ब्रेला। अम्ब्रेला के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं हम। और इसके अलावा ब्रोकोन T X I T I X I और ब्लॉन्जे, प्रैग्रमा और फैक्ट ग्रुप। तो ये कुछ नेम है, आप देख सकते हो क्रिप्टो इंडस्ट्री के। और इसके अलावा इसके जो क्लाइंट है, अभी देखो इन्होंने अपना जो एक ही क्लाइंट अभी बताया है, अब ये कितना बड़ा क्लाइंट है इसके बारे में अगर आपने देखना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके भी देख सकते हो। सुपर बाजार है जो काफ़ी सारी लोकेशन के अंदर ऑलरेडी काम कर रहा है, ठीक है। और ये जो एक्सेप्ट करते हैं इनका टोकन जो वॉइट है वो एक्सेप्ट करते हैं। और ये आ, उसके अलावा एक्सेप्ट करने के साथ साथ ये आ, उसको असिस्टेंट भी प्रोवाइड करते हैं इनके कस्टमर्स को। तो आ, ये एक अच्छा यूज़ केस है। एक जो है सुपर बाजार, सुप्रा बाजार, सुप्रा बाजार इसको आ, सपोर्ट कर रहा है, अच्छी बात है, बहुत अच्छा होता है ये और जगह भी यूज़ कर हो रहा होता तो ज़्यादा वर्ल्ड वाइड लेवल के ऊपर हो सकता है जो सुपरा बाजार इनकी अपनी कंट्री में हो, लेकिन ये वर्ल्ड वाइड यूज़ हो रहा होता तो बहुत अच्छा लगता। अब यहाँ पे स्टेकिंग करने के लिए आप स्टेक भी कर सकते हो, यहाँ स्टेकिंग का बटन ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। अब इसका वाइट पेपर में आ, मैंने पढ़ा था, वाइट पेपर वगैरह जो रो, रोड मैप देख लेंगे, वाइट पेपर जो पढ़ा था ये सारी चीज़ें थोड़े वाइड लेवल पे दे रखी हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, बट क्रिटिकल है थोड़ा सा डेवलपर हो और टाइम बहुत ज़्यादा हो तो इनका वाइट पेपर आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो रोड मैप देख लेते हैं। रोड मैप के अंदर जो दिया गया है, आ, 2017 से ये लोग तैयारी कर रहे थे, idea of vaiot is born. उसके बाद ये 2018 में इन्होंने फंडिंग फाउंडिंग ऑफ vaiot ये स्टार्ट किया, प्रोग्राम स्टार्ट किया इन्होंने। उसके बाद 2019 में world first integrated framework for ICO regulation, तो फ्रेमवर्क जो तैयार हुआ जो 2019 में H1 में हुआ। उसके अलावा लॉन्च किया प्राइवेट राउंड इन्होंने vaiot प्रोजेक्ट का, अप्रूव्ड है, रजिस्टर्ड है MFSA से। तो MFSA क्या है basically, Malta finance services authority. तो फाइनेंस से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज होती है उनको ऑथराइज करती है ये ये department, government department of Malta. तो वहाँ से रजिस्टर्ड है, वहाँ के हिसाब से कोई प्रॉब्लम है नहीं इसमें। जो लॉन्च पैड है इनका जो अप्रूव्ड हो गया MFSA की तरफ से, वाइट पेपर भी अप्रूव्ड हो गया। और इसके अलावा initial phase of vaiot IBM cooperation to be completed, तो 2020 में ये भी चीज़ें कंप्लीट होगी। इन्होंने टाइम टू टाइम सारी चीज़ें करी हैं, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा है इनको, क्योंकि 2017 से अभी 2022, 5 साल से ये project you know you know कुछ ना कुछ कर रहा है और इसने काफ़ी चीज़ें करके दिखाई तो हैं। तो 2021 में वर्चुअल एआई असिस्टेंट ये जो इन्होंने लॉन्च किया। उसके बाद इंश्योरेंस एग्रीगेटर 2021 में उसके ब्रोकर के लिए इन्होंने काम किया। इसके अलावा लीगल असिस्टेंट फॉर कंज्यूमर के लिए 2021 2022 में इन्होंने किया। तो दोस्तों देखा जाए तो इन्होंने काफ़ी चीज़ें की हैं। अब ये कंप्लीट हुआ है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, real term between the legal documents. अब 2023 में और ये क्या लेके आते हैं, migration of proprietary blockchain solution और इसके अलावा इंटीग्रेट कॉन्ट्रैक्ट इंटरऑपरेबिलिटी। तो दोस्तों आ, ये चीज़ें लेके आएंगे और ये कितना सक्सेस होगा वो टाइम बताएगा। अभी के हिसाब से ये ये जो है दो Exchanges के ऊपर ऑलरेडी है।
तो मैंने बताया जैसे कि दाव मेकर के ऊपर ये ऑलरेडी आया था ये प्रोजेक्ट, और इसने एक चीज़ और बताई है कि ये जो इनका जो प्रोजेक्ट है ये काफ़ी सारे दूसरे प्रोजेक्ट से हटकर है। इसी टाइप के जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं उनके साथ इनका कंपैरिजन है, दिखाया है इन्होंने इनकी वेबसाइट के ऊपर। इजी कस्टमाइजेबल है ये, और मल्टीपर्पज़ ऑल ड्राइवन चैनल्स के साथ मतलब मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ हो सकता है। उसके लिए ऑफरिंग ऑल सपोर्टेड कॉन्ट्रैक्ट्स, किसी भी तरह के कॉन्ट्रैक्ट में अप्रूव हो सकता है। Offering AI assistant, AI assistant में ऑफकोर्स ऑफर कर सकते हैं इसको। AI based legal guidance and support, तो जैसा कि इसमें काफ़ी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं, तो लीगल गाइडेंस एंड सपोर्ट भी कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन बिटवीन पार्टीज सपोर्टेड, तो दो भी बंदों के बीच में ट्रांजैक्शन हो सकती है ऑफ कोर्स, बिकॉज एक स्मार्ट टूल है ये। Sector focus, contract creation process and paper agreement, digital contract, ये सारी चीज़ें इसके अंदर है, आप देख सकते हो। इसके अंदर सारे नो नो एक चीज़ यस है। तो ऐसे ही you know अगर कंपेयर करें तो ये टूल काफ़ी ज़्यादा you know advance है। बहुत लंबी लिस्ट है इनकी, इसमें क्या-क्या खास चीज़ें हैं जो लोग इसको एक्सेप्ट करने के लिए आगे आ सकते हैं, जो जो कंपनी है इसको यूज़ कर सकती है। तो दोस्तों ये इसके अलावा देखो इसका कुछ चार दिन पहले इनका जो एक आया था गिव अवे का कॉन्ट्रैक्ट अनाउंस हुआ था, तो इसके पहले इनका जो ए एम ए हुआ था जो 16 दिसंबर को इनके जो अनाउंसमेंट हुआ था, इसके अलावा जो ए एम ए 6 दिसंबर को भी हुआ था। तो ये टाइम टू टाइम AMA किया और हाइप बड़ी प्रोजेक्ट की। सितंबर में डेवलपमेंट साइकिल अपडेट हुई और जो वॉइट टेक अपडेट जो 31 में हुई अगस्त में, तो ऑलमोस्ट हर टाइम टू टाइम अपनी कुछ ना कुछ अपडेट लेके आ रहे हैं। क्या हमें इसमें इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए? उसका आंसर है आ, इस टाइप के जो प्रोजेक्ट हैं अच्छा है, टूल भी अच्छा है और हर चीज़ अच्छी है, तो थोड़ा बहुत फंड लगाने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इसमें इस टाइप के प्रोजेक्ट में वो वाला फंड लगाएं जो आप अगर आपको फंड चला भी जाए या you know तो you know आपको बिल्कुल भी दुख ना हो। छोटा सा एक प्रोजेक्ट है लेकिन बड़ी कंपनी इन्वॉल्व है, काम अच्छा कर रहे हैं, लेकिन आ, कहीं ना कहीं इस टाइप के जो प्रोजेक्ट ऑलरेडी पहले भी मार्केट में आए हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आए, और मिस कम्युनिकेशन के की वजह से वो आ, मार्केट में टिक नहीं पाए फॉर लॉन्ग टर्म। मतलब मैं बताता हूँ, एक तो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो जाती है कई बार। क्या होता है, जैसे हम इतना बड़ा गूगल का जो इकोसिस्टम है वो एलेक्सा जो है उसको जो एग्जैक्ट हम आ, कई बार क्वेश्चन बोलते हैं बिकॉज डिफरेंट लैंग्वेज होती है और एक्सेंट लोगों का डिफरेंट होता है, तो कहीं ना कहीं पूछते कुछ हो रहे हैं वो दिखाते कुछ हो रहे हैं। तो मिसकम्युनिकेशन होता है एलेक्सा के बीच में और एक ह्यूमन के बीच में, तो इस वजह से वो गलत आंसर दिखाते हैं। तो कहीं ना कहीं और तो ये एक रीज़न होता है। और दूसरी चीज़ मैं बताता हूँ, जब दो ये कह इन्होंने ये बताया कि जैसे दो पार्टीज़ को के बीच में कार और ये जैसे कार वगैरह का एक एग्जांपल दिया था इन्होंने, तो कार वगैरह के लिए कई बार क्या होता है पार्टीज़ को मैनिपुलेट करना पड़ता है एक दूसरे को थोड़ा सा प्राइस को लेके, कभी ऊपर कभी नीचे। तो इंडिया में खास तौर पे क्या होता है कि एक इंसान होता है तो वो क्या होता है कि रेफरेंसेस भी देता है और काफ़ी चीज़ें होते हैं कम्युनिकेशन की वजह से और रिलेशंस की वजह से कई बार चीज़ें खरीदते हैं और बिकती है। पर OLX भी सक्सेस इसीलिए हुई बिकॉज उन्होंने दो पार्टीज को मिलाया और एक कंट्रोल्ड वे में you know parties को मिलाया और आपस में उन दोनों की मीटिंग करवाई। अगर वो चाहते तो वो भी इस टाइप के टूल्स बना सकते थे, लेकिन इस टाइप के टूल्स अभी तक you know इतना एक्सेप्टेबल नहीं है, ह्यूमन ने इतने एक्सेप्ट नहीं किए। बहुत you know आगे वाला टाइम होगा जब भी इस टाइप के टूल्स काम करेंगे और ह्यूमन बिल्कुल नहीं करेंगे। तो आ, अभी इन इस टाइप के प्रोजेक्ट के ऊपर पूरी तरह से यकीन करना एक तरह से बेवकूफ़ी होगी, बिकॉज कम्युनिकेशन जो होता है you know एक रोबोट का फुल्ली तरीके से, बिकॉज रोबोट एक टेक्निक के लिए काम करता है और कम्युनिकेशन दिल से और दिमाग से और आईज एक्सप्रेशन से होता है। अगर हम किसी को कम्युनिकेट करना है तो एक्सप्रेशन से करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले सामने वाले के एक्सप्रेशंस देखने पड़ते हैं। ये जो रोबोटिक artificialintelligence होते हैं ये कभी भी एक्सप्रेशन को फुल्ली तरीके से देख नहीं सकते, इसलिए कहीं ना कहीं ये फेल होते हैं। अभी तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी आई नहीं कि you know hundred percent human को रीड कर सकें रोबोट्स। तो आ, कहीं ना कहीं ये इस टाइप के जो प्रोजेक्ट में है पूरी तरह से यकीन नहीं कर सकते। हाँ, ऑफकोर्स हर किसी को फ़ायदा चाहिए होता है, तो आप इसमें छोटा सा अमाउंट लगाकर और लॉन्ग टर्म अगर ये 2025 तक टिका रहा, ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। स्टेक करके रखना है तो रख सकते हो बियर मार्केट में, ठीक है। और कुकॉइन पे है तो हो सकता है इनका बहुत बड़ा विजन हो, डिपेंड करता है किस तरह से काम करते हैं। और आने वाले टाइम में ये इसका जो टोकन है ये अभी नया नया ही मार्केट में आया है, आई थिंक. मैं चेक कर लेता हूँ इसको कितना टाइम हुआ है। तो दोस्तों इसकी जो लिस्टिंग हुई थी वो एक डॉलर के आसपास हुई थी और देखा जाए तो ये अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ज़्यादा डाउन है। ऑल टाइम हाई जो था तीन डॉलर के भी ऊपर गया था ये, उसके बाद ये डाउन आता गया, डाउन। क्या ये you know आ, उसके आ, तीन डॉलर तक दोबारा जा सकता है? दोस्तों मैं क्लियर शब्दों में ये कहना चाहता हूँ आपसे, जब ये तीन डॉलर के ऊपर गया था, ये कब गया था? आ, 2021 में गया था, मतलब एक साल पहले। तो एक साल पहले ही ये आया था, 2021 में भी ये कब आया था ये देख लेते हैं। अप्रैल में जो अप्रैल में तो दो ऑल टाइम हाई गया था, तो फरवरी में के आसपास ये ये नो Exchanges पे लॉन्च हुआ था। हम ये कह सकते हैं कि तीन डॉलर तक ये पहले तो चला गया, बिकॉज हो सकता है कि इन्होंने लिक्विडिटी बहुत अच्छी प्रोवाइड की हो Exchanges के ऊपर, और तीन डॉलर पे इन्होंने अपना टोकन बेचना शुरू करा हो, और कहीं ना कहीं कंपनी ने टोकन को बेच के और लोगों जो प्राइवेट इन्वेस्टर थे उन्होंने बेच के इसको एकदम डाउन आया। रिसेंटली में हाइप क्रिएट हुई तो है इसकी, लेकिन हाइप के साथ साथ आप देख सकते हो कि ये 25% डाउन भी गया था, और कहीं ना कहीं पंप एंड डंप ना हो जाए इसके लिए इसको टाइम और देना चाहिए। It's very early to invest this type of project, but अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो उस पैसे से लीजिए जो पैसा कहीं ना कहीं you know आपको ये लग रहा हो कि भाई ये मेरी इनकम अच्छी है, सौ पचास डॉलर चले भी गए तो you know कोई बात नहीं, उसमें आप उस तरह की सोच रख के इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। फिलहाल केवल एक टूल के बदले में you know ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि कितना ग्रो करेंगे। अगर आगे बहुत अच्छा ग्रो किया या आप रिस्क लेना चाहते हो तो आपकी अपनी मर्जी है, ठीक है। तो ये मेरा था। और ये ऑल टाइम अगर हाई की बात करें, ये दो डॉलर दो डॉलर के आसपास जा सकता है इजीली। अगर इसका जो अडॉप्शन हुआ, इन्होंने बहुत अच्छा काम करके दिया, तो दो डॉलर के आसपास ये इजीली चला जाएगा और मे भी उससे भी ऊपर जा सकता है। एक्सेप्टेबल एक ही जगह है फिलहाल, दस जगह होता तो you know एक विश्वास बनता है, और एक जगह है तो you know थोड़ा सा डाउट भी होता है कई बार। तो एनीवे, तो थोड़ा सा ये फिफ्टी फिफ्टी मैं बता रहा हूँ कि ये दो डॉलर जा सकता है फॉर फ्यूचर, लेकिन दो डॉलर जाने के लिए इसको काम बहुत करने पड़ेंगे और आपको कम से कम फंड के साथ इसमें काम करें या अपना फंड लगाएं जो भी है, तो कम से कम जिसमें आपको कोई दिक्कत ना हो अगर लॉस भी हो गया तो, ठीक है ना। तो थैंक यू वेरी मच. अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, have a good one, take care, bye bye.